बड़ी खबर आपको बता दे, पाकिस्तान से आई मैला सीमा हेदर मामले से जोड़ी हुई, बड़ी खबर आपको बता रहा है, यूपी ATS ने अब इस मामले की जांच शुरू कर दी है, सीमा हेदर के पाकिस्तान के फोन नंबर की भी जांच जारी है, ATS को नौईडा पुलि लगतार उलजता ही जा रहा है पुलिस को दरसल बहुत विरोधाबास जो है बयानों में नजर आ रहता सीमा हैदर के जो बयान पहले दिये गए थे लेकिन अब इस पूरे मामले की जानकारी जो है वो यूपी ATS को दे दी गई है और जादा जानकारी के लिए हमारे सयोगी आम अब अब हो यूपी ATS के एंज्री होगी और जाहिस और पर नेपाल से जिस राखते में आई है किनके कॉंटेक्स में इसके अलावा जो पूराना मुवाइल नंबर इस्तमाल कर रही है ताकि उससे भी कूछ डिटिल निकल पाया और यह जहां पूराना मुवाइल नंबर इ हमँआ जानकारी मिल रही है कि इंद्री एजेंिटींची के संफर्ग में beste कि अधिकारी है और लगातार सीमा है डर कोंटाक्स के बारे पुलिस और गाजयबाद पुलिस ने अब तक जो भी जांज परताल की थी वो सभी जानकारिया यूपी ATS को दे दी गई है सीमा के पुराने मुबाइल नंबर की भी जांज परताल अब यूपी ATS की तरफ से की जाएगी संजीबालियान बाड प्रभावित के बीच पहुचे और कपड़े उतार कर बाड के पानी में उतर गए गाउंवालों के साथ पानी में होते हुए मंत्री खेतों तक पहुचे और बाड से हुए नुकसान की जानकारी ली किसानों की कई एकर फसल बार में पूरी तरह से चौपट हो गए संजीव बालिया ने बार प्रभावितों को हर संभब मदद का भरूसा दिया उत्तर प्रदेश के टावा में नदी के किनारे रील बनाना दो लड़कों को महगा पड़ गया एक लड़की की मौत हो गई जबकि दूसरे लड़की की तलाश की जा रही है दोनों लड़के अपने दोस्तों के साथ सेंगर नदी के किनारे रील बनाने के लिए पहुचे थी दोनों का पैर फिसलने के बाद नदी में डूब गए जसमें 14 साल के रेहान की मौत हो गई जबकि चांद नाम का लड़का लापता है जिसकी तलाश के लिए SDRF की टीम लगी हुई है ये दोनों लड़के दिल्ली के रहने वाले थे जो इटावा में अपने रिष्टदार के यहां गए थे वाई राजस्तान के कई लाकों में भारी बारिश इसे हाल बेहाल है बूंदी में बारिश के वज़े से लोगों की मुश्किले बढ़ गए बूंदी के कई लाकों में बारिश के चलते जल भराव हो गया जबकि कुछ जगा पुल के ओपर से पानी बह रहा है खजूरी मार्क पर बने पुल पर पानी आने से आवजा ही बंद हो गए और तमाम लोग फस गए